नमस्कार, CNEWS Bharat में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। बुलडोजर की गरज अभी कुछ दिनों तक शांत रहने वाली है। जी हां, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद आप जान ही गए होंगे कि 1 अक्टूबर तक कोई भी राज्य सरकार अपने मन से कहीं भी कार्रवाई के नाम पर बुलडोजर नहीं चला पाएगी। bulldozer action पर सुप्रीम कोर्ट के अंतरिम फैसले ने एक साथ तीन मोर्चे पर सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी को झटका दिया है। पहला झटका पार्टी की वर्तमान पॉलिटिक्स को लगा है, जिसमें बुलडोजर के जरिए सियासी नफा नुकसान तय किया जा रहा था। दूसरा झटका बीजेपी के उन नेताओं को लगा है जो बुलडोजर के जरिए अपनी छवि सख्त प्रशासक के तौर पर बनाने की कवायद में जुटे थे। तीसरा झटका प्रशासनिक विफलता छिपाने वाले उन मुख्यमंत्रियों को लगा है जो लॉ एंड ऑर्डर की विफलता से उपजे गुस्से को शांत करने के लिए बुलडोजर चला रहे थे। पहले तो जानिए bulldozer action पर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बिना निजी संपत्तियों पर बुलडोजर नहीं चलाया जा सकता है। 1 अक्टूबर को इस पर विस्तृत दिशा निर्देश जारी करेंगे, तब तक आप इसे रोके रखिए। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला जमीयत और अन्य संगठनों की ओर से दाखिल एक याचिका पर सुनवाई के दौरान दिया है। याचिका में कहा गया है कि सरकार किसी भी आरोप में पकड़े जाने पर लोगों का घर गिरा रही है। ये अनुच्छेद 21 में दिए गए जीवन जीने के अधिकार का उल्लंघन है। अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद बीजेपी के उन मुख्यमंत्रियों के लिए परेशानी खड़ी हो रही है जो बुलडोजर के सहारे राजनीति करते आ रहे हैं। बीजेपी शासित बड़े प्रदेशों में लगातार बुलडोजर कार्रवाई होती आई है, जिसके बाद बीजेपी को फायदा भी मिला। यूपी से शुरू हुआ बुलडोजर मध्य प्रदेश, राजस्थान और न जाने कहां-कहां पहुंच गया। सीएम योगी की पहचान तो बुलडोजर से ही बन गई, लेकिन अब 1 अक्टूबर तक तो कम से कम इन सभी मुख्यमंत्रियों को दिक्कत होने वाली है। कैसे, वो भी आपको बता देते हैं। हिंदुत्व की राजनीति पर असर होगा। असम हो या उत्तर प्रदेश, राजस्थान हो या मध्य प्रदेश, बुलडोजर का सबसे ज्यादा उपयोग मुसलमान आरोपियों के घर, दुकान या मकान गिराने के लिए ही किया गया है। फ्रंट लाइन की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक पूरे देश में पिछले 2 साल में करीब 1.5 लाख घर बुलडोजर से गिराए गए हैं। इनमें से अधिकांश घर मुस्लिम और हाशिए पर पड़े लोगों के थे। ऐसे में अब बुलडोजर की कार्रवाई पर जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है, उसे बीजेपी की इस राजनीति को झटका लगता दिख रहा है।
बुलडोजर पर रोक ब्रांड योगी के लिए झटका। बीजेपी की दूसरी पीढ़ी के नेताओं में योगी आदित्यनाथ का नाम तेजी से उभर रहा है। इसकी दो वजहें बताई जाती हैं। पहली वजह, उनका देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री होना है। दूसरी वजह, उनके लॉ एंड ऑर्डर के मद्देनजर bulldozer action है। योगी ने bulldozer action के जरिए खुद की सख्त इमेज बनाई है, लेकिन अब जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने इस पर रोक लगाई है, उससे योगी को आगे अपने ब्रांड को मजबूत करने के लिए कोई दूसरा रास्ता तलाशना पड़ेगा। लॉ एंड ऑर्डर के मुद्दों पर बढ़ेगी मुश्किलें। आपको बता दें, जुलाई 2023 में मध्य प्रदेश के रीवा में एक व्यक्ति द्वारा एक आदिवासी के ऊपर पेशाब करने की घटना सामने आई। इसका वीडियो वायरल होते ही बीजेपी की सरकार बैकफुट पर आ गई। विपक्षी कांग्रेस समेत कई आदिवासी संगठनों ने इसे मुद्दा बनाना शुरू कर दिया। लोगों के गुस्से को देखते हुए बीजेपी की सरकार ने तुरंत आरोपियों के घर बुलडोजर चलवा दिए। इसी तरह के कई मामले यूपी, उत्तराखंड, राजस्थान और असम में देखे गए। यानी कुल मिलाकर बीजेपी शासित राज्य की सरकारें लॉ एंड ऑर्डर से उपजे गुस्से को शांत करने के लिए भी बुलडोजर का उपयोग करती रही हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से अब सरकार की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। देखा जाए तो 2017 में शुरू हुई बुलडोजर की राजनीति अब अपने आखिरी पड़ाव में जाती दिख रही है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि अब निजी संपत्तियों पर बुलडोजर नहीं चलाया जा सकता है। कोर्ट के इस फैसले को बीजेपी शासित राज्यों के कई मुख्यमंत्रियों के लिए एक झटके के रूप में देखा जा रहा है। लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट विस्तार से जब तक फैसला नहीं सुना देता है, तब तक निष्कर्ष पर पहुंचना मुश्किल है। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।